हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम लोग एक बहुत ही इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन के बारे में जानेंगे कि CGPA को percentage में कैसे चेंज करते हैं, पूर्णांक में क्या लिखते हैं, प्राप्तांक में क्या लिखते हैं। क्योंकि आप में से जिन भी स्टूडेंट्स का रिजल्ट जो है वो अगर ग्रेड में आया है CGPA, एसजीपीए में, तो आपको प्रॉब्लम होती है, चाहे वो फॉर्म फिलिंग हो, काउंसलिंग हो, एडमिशन के टाइम या मेरिट जहां बन रही है वहां जब आपको फिल करना होता है उस टाइम। इस वीडियो को एंड तक देखेंगे तो आपको कंप्लीट इंफॉर्मेशन मिलेगी। सबसे पहले हम लोग जान लेते हैं कि इसको कन्वर्ट करने का फॉर्मूला क्या है। तो बेसिकली यही फॉर्मूला जो आपके स्क्रीन के सामने है, CGPA और एसजीपीए। एसजीपीए सेमेस्टर वाइज होता है, जब ओवरऑल की बात करते हैं तो उसको हम CGPA नाम देते हैं। CGPA में आप मल्टीप्लाई करते हैं 9.5 का, तो जो आंकड़ा आएगा, जो डेटा आएगा वो आपका percentage में आएगा। इसको समझने के लिए हम लोग एक एग्जाम्पल लेते हैं। मान लेते हैं किसी स्टूडेंट का ओवरऑल CGPA आता है सभी सेमेस्टर मिलाकर, वो आता है 8.4। अब 8.4 को अगर अब उसको ऑप्शन में फिल करना है, वहां पर CGPA का ऑप्शन नहीं है, सिर्फ percentage का है, तो उसको क्या करना होगा, 9.5 से मल्टीप्लाई करना होगा। जैसे वो मल्टीप्लाई करेगा तो सेवन सेवेंटी नाइन पॉइंट एट जो है वो उसकी वैल्यू आ जाएगी और ये percentage हो जाएगा। यानी अब वो इसको चेंज करके जहां भी percentage फिल करना है वो कर पाएगा। लेकिन एक और प्रॉब्लम आती है कि अगर आपको आप प्राप्तांक और पूर्णांक लिखना हो, यानी मैक्सिमम और Obtained Marks, तब आप क्या लिखते हैं। वहां पर आपको यह ध्यान देने वाली बात है कि आपको मैक्सिमम मार्क्स में 1000 लिखना है, यानी जो पूर्णांक है उसमें से जब आपसे प्राप्तांक यानी आपसे Obtained Marks पूछेगा तो आप इसी percentage में 10 का मल्टीप्लाई कर देंगे तो हो जाएगा 798। यानी जो भी वैल्यू आएगी उसको percentage आएगा, उसको हजार में देखेंगे, 1000 में देखेंगे। ये आप सभी लोग नोट कर लीजिएगा। एग्जाम्पल में भी देख लेते हैं, जैसे कि काउंसलिंग के टाइम इस तरीके का एक इंटरफेस ओपन होकर आ रहा है, आप सभी लोग परेशान हैं। यहाँ पर क्या करना है, बेसिकली आप सारी डिटेल फिल कर देते हैं, तो यहाँ पर जो प्राप्तांक है आप प्राप्तांक percentage को प्राप्तांक में बदल लीजिए। यहाँ पर जो पूर्णांक है मैक्सिमम मार्क्स जो है उसको 1000 आप रखेंगे और ये जो ये ऑटोमेटिक हो जाएगा। अगर जहां कहीं फिल करने के लिए आएगा तो अब आप इसी तरीके से, अब अगर ये जान गए हैं तो आप फिल भी कर पाएंगे। इसके अलावा कुछ और जानकारी है उसको जान लीजिए। बहुत सारे संस्थान जो है, चाहे वो यूनिवर्सिटी हो, कॉलेज हो, वो percentage सर्टिफिकेट भी बनाते हैं। उसके लिए आपको डिमांड करनी होती है कि सर हमें percentage सर्टिफिकेट बना दीजिए। इसकी ज़रूरत खासकर जब आपकी जॉब लगती है वहां पर चाहिए होता है, ऑथेंटिसिटी के लिए चाहिए होता है कि क्या इस यूनिवर्सिटी का जो conversion है वो इसी तरीके से है, सटीक है। तो आप एक एप्लीकेशन लिखते हैं अपने रिजल्ट कॉपी के साथ, तो आपको percentage सर्टिफिकेट भी मिल जाता है। एक और बात ध्यान रखिएगा कि बहुत सारे कुछ ऐसे ही संस्थान है, बहुत सारे जितने भी संस्थान आपको यूनिवर्सिटी कॉलेज मिलेंगे यही फॉर्मूला अप्लाई होता है, लेकिन कुछ स्पेसिफिक इंजीनियरिंग और मेडिकल में कुछ ऐसे इंस्टीट्यूशन है जहां पर कन्वर्जन थोड़ा अलग हो सकता है, उसका मतलब जो तरीका है उसमें डेटा में थोड़ा बहुत अब अलग होता है क्योंकि वो अपने अकॉर्डिंग उसको डिफाइन करते हैं। तो जो आपको मार्कशीट मिलती है अगर कोई ऐसे संस्थान से हो तो उस मार्कशीट के पीछे साइड में वो लिखा भी होता है, उस इंस्ट्रक्शन को पढ़कर भी आप उसका प्रयोग कर सकते हैं। ये थी जानकारी आप सभी के लिए, उम्मीद है आप सभी को हेल्पफुल लगी होगी। तो चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करेंगे। मिलेंगे अगले और भी इंपॉर्टेंट वीडियोस और टॉपिक के साथ, तब तक के लिए bye bye, take care and keep watching.